आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, there is a question given, find the distance of point five comma -7 from the origin। यानी गाइज अपने को origin and five comma -7 के बीच की डिस्टेंस बतानी है कि क्या होगी। तो गाइज क्या होता है कि अगर अपने को दो पॉइंट गिवन हो, ठीक है, अगर एक लाइन है एंड ए इस लाइन की एंड पॉइंट अपने को गिवन है, ए जो है वो आपका x one comma y one के इक्वल है एंड बी जो है वो आपका x two comma y two के इक्वल है। देन गाइज जो ए बी जो डिस्टेंस होता है ना ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट के बीच का, वो आपका इक्वल होता है रूट अंडर ये आपका इक्वल होता है x two minus x one का होल स्क्वायर एंड प्लस में आपका क्या होता है y two minus y one का होल स्क्वायर के इक्वल। तो गाइज ए पॉइंट जो है अपने को गिवन है फाइव कॉमा -7 के इक्वल एंड बी पॉइंट अपने को गिवन है जीरो कॉमा जीरो के इक्वल, यानी ए से बी के बीच का अगर डिस्टेंस देखें यानी ए बी अगर देखें तो वो आपका रूट अंडर क्या हो जाएगा x two minus x one यानी जीरो माइनस फाइव का होल स्क्वायर एंड प्लस में आपका क्या हो जाएगा y two minus y one यानी zero and minus minus plus seven का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको गाइज आगे सॉल्व करें, then A B equals to minus five का स्क्वायर आपका क्या हो गया ट्वेंटी फाइव एंड यहाँ से सेवन का स्क्वायर आपका फोर्टी नाइन हो गया। तो गाइज इसको अब ऐड करें तो ये नाइन एंड ये फाइव आपका क्या हो गया नाइन फाइव फोर्टीन यानी फोर आ गया एंड फोर टू आपका क्या हो गया सिक्स और वन आपका क्या हो गया सेवन हो गया गाइज, ठीक है। तो अब अगर हम लोग यहाँ से देखें तो रूट अंडर सेवेंटी फोर आपका फाइनल आंसर हो गया, यानी ए से बी यानी five comma minus seven and origin के बीच का जो डिस्टेंस है वो रूट अंडर सेवेंटी फोर के इक्वल है और यही आपका फाइनल आंसर है। Thank you.
Class:CLASS 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।